Kolkata rape case से भारत सदमे में है, जिसके बारे में आप सभी जानते हैं। भारतीय इस मामले को जाने नहीं दे रहे हैं, गुस्से में हैं और बलात्कारियों के लिए कड़ी सज़ा की मांग कर रहे हैं। आप सभी जानते हैं कि भारतीय अदालतों में दोषियों को सज़ा तय करने की एक प्रक्रिया होती है। भारतीय कानून के अनुसार या तो उन्हें फांसी की सज़ा होती है या आजीवन कारावास या कुछ वर्षों के लिए सज़ा दी जाती है। लेकिन दूसरे देशों में बलात्कारियों को सज़ा कैसे दी जाती है? कुछ सज़ाएं अत्यंत कठोर मानी जाती है। मैं आपको इनके बारे में बताता हूँ। चीन में रेप की सज़ा मौत है। कुछ मामलों में अदालत कानूनों की समीक्षा करती है और बलात्कारियों को नपुंसक बना देती है। Saudi Arabia में बलात्कारियों को कैसे सज़ा दी जाती है? पहले जनता इकट्ठा होती है और अपराधी को घुटने टेकने पर मजबूर करती है। फिर उसे दवाओं या अन्य समान पदार्थों का उपयोग करके बेहोश कर दिया जाता है और फिर अंत में सार्वजनिक रूप से उसका सर काट दिया जाता है। Afghanistan बलात्कारियों को कैसे सज़ा देता है? वे सबसे पहले अपराधी के खिलाफ सबूत तलाशते हैं। यदि दोषी पाए जाते हैं तो अदालत के फैसले के आधार पर चार दिनों के भीतर ही सर में गोली मार दी जाती है या फांसी पर लटका दिया जाता है। Iran में अदालत के फैसले के अनुसार बलात्कारियों को फांसी पर लटका दिया जाता है। कभी-कभी जनता द्वारा उन्हें पत्थर मारकर हत्या भी कर दी जाती है। उत्तर कोरिया में बलात्कारियों को किसी खंभे या किसी ऐसी जगह बांधकर सजा दी जाती है जहां वे हिल ना सके और firing squad द्वारा बंद कमरे में या सार्वजनिक रूप से गोली मार दी जाती है। ऐसा कहा जाता है कि ऐसी एक जगह भी है जहां बलात्कारियों के लिए और भी सख्त सज़ा दी जाती है, हालांकि ये जगह का नाम ज्ञात नहीं है। सूत्रों के मुताबिक हैरानी की बात यह है कि इस जगह पर बलात्कारी को एक बंद कमरे में रखा जाता है और खाना नहीं दिया जाता। उसे उसी कमरे में पेशाब और मल करना होता है और अंत में वह बीमार और कमज़ोर हो जाता है। हर दिन उसे पीटा जाता है और उसी तरह पीड़ित किया जाता है जैसे वो बलात्कार के पीड़ित को हुआ था।
फिर पुलिस उसे अपनी भावनाओं और अनुभवों को लिखने के लिए कागज़ देती है। यदि पुलिस अधिकारियों को बलात्कारी के लेखन में दर्द महसूस नहीं होता तो उसे खाना या चिकित्सा सहायता के बिना फिर से प्रताड़ित किया जाता है, उसे कष्ट सहने के लिए छोड़ दिया जाता है। यदि बलात्कारी के लेखन से पुलिस अधिकारियों को लगता है कि वह वास्तव में दर्द में है और उसने सबक सीख लिया है तो उसे रिहा कर दिया जाता है। यदि वह नहीं सीखता है तो उसे और अधिक कष्ट सहना पड़ता है। ये जगह बलात्कारियों को ऐसी सजा देती है, आश्चर्यजनक। अब जब हमने चर्चा कर ली है तो आप क्या सोचते हैं, Kolkata रेप केस के दोषी को कैसे सजा मिलनी चाहिए? क्या ये आजीवन कारावास या मृत्युदंड होना चाहिए? बिल्कुल निर्भया केस की तरह, जहां छह दोषियों को सात साल केस चलने के बाद फांसी दी गई थी। क्या Kolkata मामले के साथ भी ऐसा ही व्यवहार किया जाना चाहिए या दोषियों को कड़ी सजा दी जानी चाहिए? हमें कमेंट्स में बताइए।